हेलो दोस्तों, welcome to decode Indian. I hope आप सभी अच्छे हैं। देखिए, आज के इस लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं। आज के इस लेक्चर में हम जुलाई 2024 का जितना भी RBI Circulars है उसको बहुत ही डिटेल वे में डिस्कस करने वाले हैं। अब देखिए, अगर आप आरबीआई की वेबसाइट पे जाएंगे और जुलाई मंथ का, अ, सर्कुलर देखेंगे तो वहाँ पे आपको कुछ मास्टर सर्कुलर भी दिखेगा। अब उन मास्टर सर्कुलर्स को हम आज के इस लेक्चर में डिस्कस नहीं करने वाले हैं, क्योंकि आपको पता होगा कि मास्टर सर्कुलर्स कितना ज़्यादा लेंदी होता है, तो एक ही लेक्चर में सारा चीज़ को डिस्कस करना इट्स प्रैक्टिकली नॉट पॉसिबल, और अगर मैं कर भी देती हूँ तो लेक्चर बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा। इसीलिए मैं कोशिश करूँगी कि इसको एक जो भी इम्पॉर्टेंट मास्टर सर्कुलर्स है उसको एक अलग, अ, से लेक्चर में, अ, डिस्कस करने का। आज के इस लेक्चर में हम जो नॉर्मल RBI Circulars होता है उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जुलाई मंथ का जितना भी RBI Circulars है एक्सक्लूडिंग मास्टर सर्कुलर्स, उसको हम आज के इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी डिले के। अगर आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर का पीडीएफ चाहिए होगा तो वो भी आपको मिल जाएगा। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से जाकर के आप इस लेक्चर का और आने वाला जितना भी लेक्चर है उसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए, यहाँ पे हमारे पास जो सबसे पहला सर्कुलर है, ये सर्कुलर 3 जुलाई 2024 का है। इस सर्कुलर के थ्रू आरबीआई ने फैसला लिया है। अभी क्या होता है कि अभी online Form A2 को सबमिट करके आप एक लिमिट तक ही पैसा भारत के बाहर भेज सकते हैं। तो आरबीआई ने अभी उस लिमिट को हटा दिया है। अब आप Form A2 को सबमिट करके भारत के बाहर कितना भी पैसा भेज सकते हैं। ऑफकोर्स जो ओवरऑल लिमिट होता है उस लिमिट के वो अंदर रहना चाहिए। ओके, तो इस पूरे सर्कुलर को समझने से पहले आपको Form A2 के बारे में पता होना चाहिए। तो देखते हैं कि Form A2 होता क्या है। देखिए, जब हम बात करते हैं remittances का ना, तो दो तरह का remittance होता है, राइट। एक होता है इनवर्ड remittance और एक होता है आउटवर्ड remittance. जब भारत के बाहर से किसी दूसरे देश से भारत के अंदर पैसा आता है तो हम क्या बोलते हैं, इनवर्ड remittance हुआ है। जब भारत के अंदर से भारत के बाहर किसी दूसरे देश में पैसा भेजा जाता है तो वो क्या कहलाता है, वो आउटवर्ड remittance कहलाता है। तो Form A2 जो है ना, Form A2 का इस्तेमाल आउटवर्ड remittances के लिए किया जाता है। ये इंडिविजुअल्स के लिए, बिजनेसेस के लिए बहुत ही एक क्रूशियल डॉक्यूमेंट है। इंडिविजुअल्स, बिजनेसेस के द्वारा जो फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजेक्शन्स किया जाता है उसके लिए Form A2 का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि देखिए, अगर मैं इंडिविजुअल्स का एग्जाम्पल लूँ तो आपको पता होगा कि इंडिविजुअल्स, अ, लिबरलाइज remittance स्कीम के तहत भारत के बाहर पर फाइनेंशियल ईयर 2,50,000 यूएस डॉलर तक बिना किसी रिस्ट्रिक्शंस के भेज सकता है किसी भी करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन्स के लिए या कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन्स के लिए। तो कोई इंडिविजुअल है, उसके द्वारा एलआरएस के तहत भारत के बाहर पैसा भेजा जा रहा है, तो यहाँ पे उसको ये Form A2 फिल करना पड़ता है और Authorised Dealer के पास सबमिट करना पड़ता है, राइट। उसी प्रकार से बिजनेसेस के द्वारा मान लीजिए कोई कंपनी है, उसने भारत के बाहर किसी कंपनी से कुछ online सर्विस अवेल किया है और उसको पेमेंट करना है, तो उसको यहाँ पे Form A2 को फिल करना पड़ता है और सबमिट करना पड़ता है। तो इस तरह से ये जो Form A2 है ना, ये बहुत ही क्रूशियल डॉक्यूमेंट है। ओके, अब देखिए आगे बढ़ने से पहले ना मैंने यहाँ पे लिबरलाइज remittance स्कीम का नाम लिया, तो थोड़ा देर हम रुक के लिबरलाइज remittance स्कीम को देख लेते हैं, क्योंकि आगे भी जो हम सर्कुलर्स पढ़ने वाले हैं वहाँ पे हमें लिबरलाइज remittance स्कीम मिलेगा, तो अभी हम उसको थोड़ा रुक के डिस्कस कर लेते हैं। ओके, देखिए ये तो पहले ही मैंने बता दिया कि लिबरलाइज remittance स्कीम के तहत जितना भी रेसिडेंट इंडिविजुअल्स है इंक्लूडिंग माइनर्स, वो भारत के बाहर पर फाइनेंशियल ईयर दो लाख पचास हज़ार यूएस डॉलर तक बिना किसी रिस्ट्रिक्शंस के भेज सकता है किसी भी परमिसेबल करेंट या कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन्स के लिए, और इसी लिमिट तक वो फॉरेन एक्सचेंज फैसिलिटी भी अवेल कर सकता है। जैसे कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उसके पेरेंट्स भारत के बाहर रह रहे हैं और उसको अपने पेरेंट्स के मेंटेनेंस के लिए पैसा भेजना है, तो वो यहाँ पे एलआरएस के तहत भेज सकता है। अब मान लीजिए कोई दूसरा व्यक्ति है, उसको भारत के बाहर कुछ बिजनेस पर्पज से जाना है, बिजनेस ट्रैवल के लिए उसको भारत के बाहर जाना है, किसी दूसरे देश जाना है, तो इट्स वेरी ऑब्वियस कि वो जब उस देश में जाएगा, वहाँ पे रहेगा, वहाँ पे खर्च करेगा, तो उसके पास उस देश का करेंसी होना चाहिए, राइट। तो लिबरलाइज remittance स्कीम के तहत ना वो Indian करेंसी को उस देश की करेंसी में कन्वर्ट कर सकता है। तो वही यहाँ पे बोला जा रहा है कि एलआरएस के तहत जितना भी रेसिडेंट इंडिविजुअल्स है इंक्लूडिंग माइनर, वो पर फाइनेंशियल ईयर दो लाख पचास हज़ार यूएस डॉलर तक भारत के बाहर भेज सकता है किसी भी परमिसिबल करेंट या कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन के लिए, और इसी लिमिट तक वो जो फॉरेन एक्सचेंज फैसिलिटी होता है वो भी अवेल कर सकता है। ओके, अब देखिए यहाँ पे एग्जैक्टली किस किस पर्पस के लिए कौन कौन सा परमिसिबल करेंट या कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन है लिबरलाइज remittance स्कीम के तहत, तो उसके बारे में यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे कि अगर हम बात करें परमिसिबल करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन्स के बारे में, तो एलआरएस के तहत ये सब परमिसिबल करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन्स हैं, आप चाहे तो पॉज करके पढ़ सकते हैं। जैसे कि है यहाँ पे प्राइवेट विजिट अब्रॉड, तो नेपाल और भूटान को छोड़ करके आपको किसी दूसरे देश जाना है तो जाहिर सा बात है आपको फॉरेन करेंसी चाहिए, तो एलआरएस के तहत आप फॉरेन एक्सचेंज फैसिलिटी अवेल कर सकते हैं। ओके, एलआरएस के तहत आप भारत के बाहर गिफ्ट के तौर पे, डोनेशंस के तौर पे पैसा भेज सकते हैं। एम्प्लॉयमेंट या इमिग्रेशन के पर्पज़ से आपको भारत के बाहर जाना है, जॉब के लिए जाना है या फिर आप हमेशा वहाँ पे सेटल होना चाहते हैं, तो आप एलआरएस के तहत फॉरेन एक्सचेंज फैसिलिटी अवेल कर सकते हैं। इसके बाद आपका कोई रिलेटिव रहता है भारत के बाहर, उसके मेंटेनेंस के लिए आप एलआरएस के तहत पैसा भेज सकते हैं। बिजनेस ट्रिप पे आप जा रहे हैं, मेडिकल ट्रीटमेंट के पर्पज़ से आप भारत के बाहर जा रहे हैं, एजुकेशन के पर्पज़ से आप भारत के बाहर जा रहे हैं, तो इन सब के लिए आप एलआरएस के तहत जो फॉरेन एक्सचेंज फैसिलिटी होता है वो अवेल कर सकते हैं। तो ये सब क्या है, परमिसिबल करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन्स है। ओके, इसके बाद अगर हम बात करें परमिसिबल कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन्स के बारे में, तो देखिए कौन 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 सा है यहाँ पे परमिसिबल कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन। तो लिबरलाइज remittance स्कीम के तहत मान लीजिए कि भारत के बाहर किसी दूसरे देश में आपका एक फॉरेन करेंसी अकाउंट है, तो उस अकाउंट में आप एलआरएस के तहत पैसे भेज सकते हैं। आप भारत के बाहर कुछ प्रॉपर्टी परचेज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप एलआरएस के तहत पैसे भेज सकते हैं। भारत के बाहर आप कोई म्यूचुअल फंड है या शेयर्स या सिक्योरिटीज़ में आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए आप इस स्कीम के तहत पैसा भेज सकते हैं।
कोई होली ओन सब्सिडरी या जॉइंट वेंचर को सेटअप करने के लिए इस स्कीम के तहत पैसा भेजा जा सकता है। कोई आपका रिलेटिव है उसको आप एलआरएस के तहत Indian रुपीज़ में लोन प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये सब क्या है, ये सब परमिसिबल कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन्स है एलआरएस के अंदर। तो चाहे आप करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन्स के तहत भारत के बाहर पैसा भेजें या फॉरेन एक्सचेंज फैसिलिटी अवेल करें या फिर परमिसिबल कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन्स के तहत भारत के बाहर पैसा भेजें, इन सबको मिला करके जो ओवरऑल लिमिट है पर फाइनेंशियल ईयर के लिए वो कितना है, two lakh fifty thousand U S dollar, दो लाख पचास हज़ार U S dollar. Okay, I hope आपको याद रहेगा। तो यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए लिबरलाइज remittance स्कीम के तहत आप अपने फैमिली के मेंटेनेंस के लिए भारत के बाहर पैसा भेज रहे हैं, तो आपको ये जो Form A2 होता है वो फिल करना पड़ता है और Authorised Dealer के पास सबमिट करना पड़ता है। इसी प्रकार से कोई कंपनी है वो किसी दूसरे फॉरेन कंपनी से कुछ online सर्विस अवेल कर रहा है, कोई कंसल्टेंसी सर्विस या फिर कुछ भी अवेल कर रहा है, उसको उसके लिए पेमेंट करना है, तो वो यहाँ पे Form A2 को फिल करेगा और सबमिट करेगा। ठीक है, समझ में आ गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से होता है Form A2। सबसे पहले तो जो रेमिटर होता है, जो पैसा भेज रहा होता है, उसको अपना डिटेल्स यहाँ पे फिल करना पड़ता है, अपना नाम, एड्रेस, ये सब। फिर जिसको पैसा भेजा जा रहा है, जो बेनिफिशरी है, उसका डिटेल्स यहाँ पे फिल करना होता है। इसके बाद आपको बताना होता है कि एलआरएस के तहत आप पैसा भेज रहे हैं या नहीं। फिर आपको पर्पस कोड यहाँ पे मेंशन करना होता है। देखिए अलग-अलग पर्पस के लिए ना अलग-अलग पर्पस कोड अलाउड किया गया है। जैसे कि अगर आप फैमिली के मेंटेनेंस के लिए भारत के बाहर पैसा भेज रहे हैं तो उसके लिए अलग कोड है। अगर आप एजुकेशन पर्पस से फॉरेन एक्सचेंज फैसिलिटी अवेल कर रहे हैं तो उसके लिए अलग कोड है, तो वो आपको यहाँ पे मेंशन करना होता है। ओके, इसके बाद आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन देना होता है कि आपके द्वारा इस फाइनेंशियल ईयर में जितना भी फॉरेन एक्सचेंज फैसिलिटी अवेल किया गया है या फिर जो भी पैसा अभी तक भेजा गया है इंक्लूडिंग दिस वन, अभी जो आप भेज रहे हैं, वो जो ओवरऑल लिबरलाइज remittance स्कीम का लिमिट है उस लिमिट के अंदर है और इस पैसे का इस्तेमाल किसी भी प्रोहिबिटेड पर्पस के लिए नहीं किया जाएगा। तो ये आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन देना होता है। इसके बाद अगर आपने करंट फाइनेंशियल ईयर में एलआरएस के तहत कोई दूसरा ट्रांजेक्शन किया होगा तो उसके बारे में भी आपको यहाँ पे बताना होता है, डेट मेंशन करना होता है और यहाँ पे आपको अमाउंट लिखना होता है कि कितना अमाउंट आपने करंट फाइनेंशियल ईयर के अंदर भेजा है। तो ये बेसिकली होता है Form A2। I hope आपको आइडिया आ गया होगा Form A2 के बारे में कि ये होता क्या है और कहाँ पे इसका इस्तेमाल किया जाता है। ओके, अब हम आते हैं अपने सर्कुलर के ऊपर कि सर्कुलर में क्या बोला जा रहा है। देखिए 2016 से पहले क्या था ना कि ये जो Form A2 था इसको कस्टमर के द्वारा ऑफलाइन Authorised Dealer के पास सबमिट किया जाता था। 2016 में जो अलग-अलग प्रकार का remittances होता है उसको आसान करने के लिए, जो पेपर वर्क होता है उसको कम करने के लिए आरबीआई ने जो भी Authorised Dealer banks है, Authorised Dealer banks को परमिट कर दिया। वैसा Authorised Dealer banks जो कि अपने कस्टमर को online जो इंटरनेट बैंकिंग फैसिलिटीज़ होता है वो ऑफर करता है कि वो Authorised Dealer banks अपने कस्टमर को अलाउ कर सकता है online Form A2 सबमिट करने के लिए। तो 2016 में आरबीआई ने Authorised Dealer banks को अलाउ कर दिया था, वैसे Authorised Dealer banks जो कि इंटरनेट बैंकिंग फैसिलिटीज़ अपने कस्टमर को ऑफर करता है कि वो अपने कस्टमर को अलाउ कर सकता है online ये Form A2 सबमिट करने के लिए। और उसके बाद फिर 2023 में आरबीआई ने AD Category-II entities को भी परमिट कर दिया था कि वो भी अपने कस्टमर को अलाउ कर सकता है online Form A2 को सबमिट करने के लिए। ओके, 2016 से पहले क्या था कि कस्टमर के द्वारा इसको ऑफलाइन सबमिट किया जाता था। 2016 में आरबीआई ने AD, अ, banks को, जो Authorised Dealer banks है, उसको अलाउ कर दिया कि वो अपने कस्टमर से online Form A2 सबमिट कर सकता है। और 2023 में जो AD Category-II entities है उसको आरबीआई ने परमिट कर दिया कि वो अपने कस्टमर से, अ, Form A2 online submit कर सकता है। ओके, अब देखिए बहुत बार क्या होता है ना कि Form A2 के अलावा भी आपको कुछ एडिशनल डॉक्यूमेंट सबमिट करना होता है इस बात को प्रूव करने के लिए कि जो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 है उसके तहत जो रूल्स है, रेगुलेशंस है, उसके अकॉर्डिंगली जो remittance है वो हुआ है, उस एक्ट के तहत जो remittance है वो परमिसिबल है, इस बात को प्रूव करने के लिए। तो यहाँ पे इस चीज़ के लिए भी अलाउ कर दिया गया था कि जो भी एडिशनल डॉक्यूमेंट होगा उसको भी online सबमिट किया जा सकता है। ओके, अब ऐसा नहीं है कि जितना तरह का remittances होता है, जिस भी पर्पस के लिए आप भारत के बाहर पैसा भेजते हैं, हर पर्पस के लिए आपको अलग से डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ता है। नहीं, ऐसा नहीं है। बहुत सारा remittances ऐसा होता है जिसमें डॉक्यूमेंटेशन का रिक्वायरमेंट नहीं होता है। जैसे कि बहुत सारा एलआरएस के तहत ट्रांजेक्शन्स है जिसमें सिंपली आपको Form A2 फिल करना पड़ता है, सबमिट करना पड़ता है और आपका जो ट्रांजेक्शन है वो हो जाता है। ओके, तो यहाँ पे ना ऐसा है कि अगर आप सिर्फ online Form A2 को सबमिट करके भारत के बाहर पैसा भेजना चाहते हैं तो ऐसा नहीं है कि आप कितना भी पैसा भारत के बाहर भेज सकते हैं। यहाँ पे एक लिमिट है, उस लिमिट तक ही आप online Form A2 को सिर्फ सबमिट करके भारत के पैसा, अ, भारत के बाहर पैसा भेज सकते हैं। तो इंडिविजुअल्स के लिए लिमिट कितना है, 25,000 यूएस डॉलर पर ट्रांजेक्शन ये लिमिट है और इट्स इक्विवेलेंट, मतलब कि कोई इंडिविजुअल है वो online Form A2 को सबमिट करके एक बार में मैक्सिमम 25,000 यूएस डॉलर ही भारत के बाहर भेज सकता है या फिर इसके इक्वल में किसी दूसरे फॉरेन करेंसी में अमाउंट भारत के बाहर भेज सकता है। और कॉर्पोरेट्स के लिए लिमिट कितना है, कॉर्पोरेट्स के लिए लिमिट है 1 लाख यूएस डॉलर। ओके, और देखिए ऐसा नहीं है कि अगर आप इसी लिमिट के अंदर ट्रांजेक्शन करेंगे तो आपके ट्रांजेक्शन्स को तुरंत फैसिलिटेट कर दिया जाएगा। आपका जो remittance होगा उसको तभी फैसिलिटेट किया जाएगा जब Authorised Dealer bank सेटिस्फाइड होगा as per, uh, FEMA Act Section 10 subsection 5 के अकॉर्डिंग। ओके, तो ये तो बैकग्राउंड हो गया। अब हम आते हैं कि अभी यहाँ पे क्या फैसला लिया गया है, तो अब ध्यान से समझिएगा। देखिए ये तो आपको क्लियर हो गया होगा कि AD Category-I banks और जो AD Category-II entities है वो परमिटेड है, उसको आरबीआई ने परमिट किया हुआ है कि वो अपने कस्टमर से online कस्टमर को अलाउ कर सकता है online Form A2 सबमिट करने के लिए, जो भी conditions है, limits है, उसको ध्यान में रखते हुए। ओके, अब यहाँ पे आरबीआई ने क्या बोला है ना, तो जो ease of doing business है उसको बढ़ावा देने के लिए जितना भी Authorised Dealers है, और यहाँ पे ऑल Authorised Dealers का क्या मतलब है, AD category 1 banks और AD category 2 entities, तो उसको आरबीआई ने परमिट कर दिया है कि वो अगर उसके पास कोई कस्टमर जाता है और online form A2 सबमिट करता है या फिजिकली Form A2 सबमिट करता है और जो भी रिलेटेड डॉक्यूमेंट होता है उसको online या ऑफलाइन सबमिट करता है, तो उसके बेसिस पे वो remittances को फैसिलिटेट कर सकता है। जो भी, अ, FEMA 99 का Section 10 सबसेक्शन 5 के अंदर conditions है उसको ध्यान में रखते हुए। नाउ देखिए इस पूरे पैराग्राफ का मतलब क्या है, तो यहाँ पे आरबीआई ने क्या किया है ना, आरबीआई ने यहाँ पे online Form A2 को सबमिट करके जो एक लिमिट तक पैसा भारत के बाहर भेजा जा सकता था ना, उस लिमिट को यहाँ पे आरबीआई ने रिमूव कर दिया है। तो online Form A2 को सबमिट करके जितना अमाउंट रेमिट किया जा सकता था उसके ऊपर जो लिमिट था उसको यहाँ पे रिमूव कर दिया गया है। तो आप देख सकते हैं there shall not be any limit on the amount being remitted on the basis of online Form A2। तो online Form A2 को सबमिट करके उसके आधार पे, अ, जो पैसा रेमिट किया जा सकता था उसके लिए जो लिमिट था उसको यहाँ पे हटा दिया गया है। अब किसी प्रकार का लिमिट नहीं है। Uh, there shall not be any limit on the amount being remitted on the basis of online Form A2। तो अब कितना भी पैसा online Form A2 को सबमिट करके भारत के बाहर भेजा जा सकता है। ऑफ कोर्स वो लिबरलाइज remittance स्कीम के, अ, तहत जो लिमिट है उसके अंदर रहना चाहिए और भी जो लिमिट प्रिस्क्राइब्ड है उसके अंदर वो रहना चाहिए। ओके, तो इस पूरे सर्कुलर में यही फैसला लिया गया है, यही सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद तो जनरल चीज़ें हैं बस यहाँ पे, जैसे कि Authorised Dealers को बोला गया है कि वो अप्रोप्रिएट गाइडलाइंस तैयार करें जो कि बोर्ड अप्रूव्ड होना चाहिए और जो भी एग्जिस्टिंग स्टैट्यूटरी और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है उसके तहत होना चाहिए वो गाइडलाइंस। इसके बाद यहाँ पे Authorised Dealer को बोला गया है कि जो केवाईसी के ऊपर मास्टर डायरेक्शन है, FEMA 99 के अंदर जो भी रेलेवेंट प्रोविजंस है उसको वो जैसे कंप्लाई करता था वैसे अभी भी उसको कंप्लाई करते रहेगा। इन सब के अलावा जैसे वो फेटर्स में फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजैक्शंस का रिपोर्टिंग करता था, जो Authorised Dealer banks है, Authorised Dealer banks के द्वारा जिस तरीके से फेटर्स में फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजैक्शंस का रिपोर्टिंग किया जाता है वैसे ही फेटर्स में उसको फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजैक्शंस का रिपोर्टिंग करना है, उसमें किसी भी प्रकार का चेंजेस नहीं आया है। ओके, नाउ देखिए यहाँ पे ये जो फेटर्स है इसका मतलब क्या होता है। ओके, तो इसको थोड़ा सा हम देख लेते हैं। देखिए फेटर्स का यहाँ पे फुल फॉर्म है foreign exchange transactions electronic reporting system. तो F for foreign, E for exchange, T for transaction, E for electronic, R for reporting, S for system. ये है क्या? तो जैसा कि आपको इसके नाम से पता चल रहा है, foreign exchange transactions electronic reporting system. तो ये एक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसका इस्तेमाल करके Authorised Dealer बैंक के द्वारा जो भी फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजैक्शंस कंडक्ट किया जाता है उससे जुड़ा हुआ जो डेटा रहता है उसको कलेक्ट करता है। तो जो भी Authorised Dealer banks है उसके द्वारा जो भी फॉरेन एक्सचेंज सेल किया जाता है, परचेज किया जाता है, तो उससे रिलेटेड जो भी डेटा होता है, जैसे कि किस पर्पस के लिए किया गया है, कौन से देश में पैसा भेजा जा रहा है, कौन सा करेंसी इन्वॉल्व है, तो ये सब उसको रिपोर्ट करना पड़ता है फेटर्स के अंदर, foreign exchange transactions electronic reporting system के अंदर। ओके, तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा था कि जिस तरह से अभी Authorised Dealer banks के द्वारा फेटर्स में रिपोर्टिंग किया जाता था फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजेक्शन्स का, उसी प्रकार से इसमें रिपोर्टिंग किया जाएगा, उसमें किसी भी प्रकार का चेंजेस नहीं आया है, ठीक है। और Authorised Dealers को यहाँ पे बोला गया है कि वो इस सर्कुलर के बारे में जो भी उसका कस्टमर है, क्लाइंट है, रेलेवेंट पार्टीज है, उसको इन्फॉर्म करे। अगर हम बात करें तो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 के Section 10 सबसेक्शन 4 और Section 11 सबसेक्शन 1 के तहत जो भी डायरेक्शन है उसको इशू किया गया है। और अगर किसी दूसरे लॉ के अंदर कोई दूसरा परमिशन या अप्रूवल के बारे में मेंशन है तो उसको ये प्रेजुडिस नहीं करता है, उसको ये ओवरराइड नहीं करता है, ख़त्म नहीं करता है। ओके, एप्लीकेबिलिटी, तो फॉरेन एक्सचेंज के अंदर जितना सारा भी Authorised Dealer है, वैसा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, वैसा बैंक जिसको कि आरबीआई ने अलाउ किया हुआ है फॉरेन एक्सचेंज में डील करने के लिए, तो उन सब के ऊपर ये जो सर्कुलर है वो एप्लीकेबल होगा। ओके, तो जो सबसे मेन पॉइंट है सर्कुलर का वो क्या है, अभी तक क्या था कि online Form A2 को सबमिट करके एक लिमिट तक ही पैसा भारत के बाहर भेजा जा सकता था। इंडिविजुअल्स के केस में लिमिट कितना था पर transaction 25,000 यूएस डॉलर, राइट। और कॉर्पोरेट्स के केस में लिमिट कितना था, 1 लाख यूएस डॉलर। तो यहाँ पे इस लिमिट को हटा दिया गया है। ओके, समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं और दूसरे सर्कुलर को देखते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है ना, ये सर्कुलर भी पिछले वाले सर्कुलर से ही रिलेटेड है। 3 जुलाई 2024 का ये सर्कुलर है। अलग-अलग पर्पस के लिए जो remittances किया जाता है उसके लिए जो Authorised Dealers के द्वारा फॉरेन एक्सचेंज रिलीज किया जाता है उसको लेकर के ये पर्टिकुलर सर्कुलर है। फॉरेन एक्सचेंज रिलीज करने का क्या मतलब है, जो फॉरेन करेंसी प्रोवाइड किया जाता है इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन्स के लिए, पेमेंट्स के लिए, जो Indian करेंसी को किसी दूसरे देश के करेंसी में कन्वर्ट करके भारत के बाहर भेजा जाता है, तो यही होता है foreign, uh, release of foreign exchange. Okay, तो अलग-अलग remittances के लिए जो फॉरेन एक्सचेंज को रिलीज़ किया जाता है Authorised Dealers के द्वारा, उसको लेकर के ये पर्टिकुलर सर्कुलर है। तो यहाँ पे देखिए क्या बोला जा रहा है कि जो भी Authorised Dealers है अभी वो परमिटेड है किसी भी तरह के current account transactions के लिए फॉरेन एक्सचेंज रिलीज़ करने के लिए। ना यहाँ पे हम थोड़ा देर रुक के ना जो current account transactions होता है उसको देख लेते हैं कि ये होता क्या है। वैसे तो आपको इन जनरल पता होगा, लेकिन बहुत बार क्या होता है कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा transaction कैपिटल अकाउंट transaction के अंदर आएगा, कौन सा transaction current account transaction के आएगा अंदर आएगा। तो थोड़ा सा रुक के 2 मिनट हम इसको डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको पूरा क्लियर हो जाए। कभी भी अगर आपको कोई transaction को आइडेंटिफाई करना हो कि ये transaction current account transaction के अंदर आएगा या कैपिटल अकाउंट transaction के अंदर आएगा, तो आपको डिफिकल्टी ना हो। ओके, तो देखिए एक तो होता है कैपिटल अकाउंट transaction. तो कैपिटल अकाउंट transaction क्या होता है, कोई भी ऐसा transaction जिसको करने से कोई पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया है, भारत का कोई व्यक्ति है, उसका भारत के बाहर जो एसेट्स है, जो लायबिलिटी है, जो फाइनेंशियल पोजीशन है, उसमें चेंजेस आता है तो वो कैपिटल अकाउंट transaction कहलाएगा। या फिर वाइसे वर्सा, भारत के बाहर का कोई व्यक्ति है, भारत के अंदर उसका जो एसेट्स है, लायबिलिटी है, जो फाइनेंशियल पोजीशन है, उसमें अगर चेंजेस आता है किसी transaction को करने से तो वो कैपिटल अकाउंट transaction कहलाएगा। जैसे कि मान लीजिए आपने भारत के बाहर कुछ प्रॉपर्टी खरीदा तो और उसके लिए आपने भारत के बाहर पैसा भेजा, तो यहाँ पे भारत के बाहर क्या हो रहा है, आपका कुछ एसेट क्रिएट हो रहा है, राइट, आपका जो फाइनेंशियल पोजीशन है उसमें चेंजेस आ रहा है, तो ये क्या कहलाएगा, कैपिटल अकाउंट transaction कहलाएगा। उसी तरह से मान लीजिए भारत के बाहर आपने किसी कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्ट किया या किसी म्यूचुअल फंड्स के यूनिट्स में इन्वेस्ट किया या किसी सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्टमेंट किया, तो ये भी क्या कहलाएगा, कैपिटल अकाउंट transaction कहलाएगा, क्योंकि इसको करने से आपका जो फाइनेंशियल पोजीशन है भारत के बाहर उसमें चेंजेस आया है। ओके, तो ये सब कैपिटल अकाउंट transaction होता है। अब अगर हम बात करें करंट अकाउंट transactions के बारे में, तो अगर आप FEMA के अंदर करंट अकाउंट transactions का डेफिनेशन देखेंगे तो उसका डेफिनेशन क्या है, current account transaction means a transaction other than a capital account transaction. तो कैपिटल अकाउंट transaction को छोड़ करके अगर कोई transaction है वो कैपिटल अकाउंट transaction नहीं है तो उसको करंट अकाउंट transaction कंसीडर किया जाता है। तो ये ऐसा transaction होता है जिसको करने से भारत के बाहर किसी व्यक्ति का जो एसेट्स है, जो लायबिलिटी है, जो फाइनेंशियल पोजीशन है, उसमें किसी भी प्रकार का चेंजेस नहीं आता है। ये normal day to day expenses के लिए transaction होता है। जैसे कि देखिए, payment due in connection with foreign trade, जो इम्पोर्ट्स के लिए पेमेंट किया जाता है, अगर आपने एक्सपोर्ट किया है तो एक्सपोर्ट के लिए जो आपको पेमेंट रिसीव होगा, तो ये क्या कहलाएगा, ये करंट अकाउंट transactions कहलाएगा। इसके बाद कोई कंपनी है उसने short term banking and credit facilities avail किया है भारत के बाहर किसी बैंक से, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, तो ये भी क्या आएगा, करंट अकाउंट transactions के अंदर आएगा। कोई कंपनी है उसने भारत के बाहर किसी कंपनी से online सर्विस अवेल किया है, तो ये भी किसके अंदर आएगा, करंट अकाउंट transaction के अंदर आएगा। आपने लोन लिया था भारत के बाहर किसी बैंक से लेट्स से, और उसके ऊपर आप इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, तो वो करंट अकाउंट transaction के अंदर आएगा। आपने भारत के बाहर इन्वेस्टमेंट किया था, उसके ऊपर आपको डिविडेंड मिल रहा है, तो वो भी करंट अकाउंट transaction के अंदर आएगा। इसके अलावा आपका कोई पेरेंट्स, किसी व्यक्ति का पेरेंट्स, स्पाउस या चिल्ड्रन भारत के बाहर रह रहा है, उसके लिविंग एक्सपेंसेस के लिए आप भारत के बाहर पैसा भेज रहे हैं, तो वो क्या कहलाएगा, करंट अकाउंट transactions के अंदर आएगा। Foreign travel, education, medical care of parents, spouse, childrens, तो इन सबको लेकर के जो भी एक्सपेंसेस आएगा वो सब किसके अंदर आता है, वो सब करंट अकाउंट transactions के अंदर आता है। तो सिंपली करंट अकाउंट transactions ऐसा transactions होता है जिसको करने से जो किसी व्यक्ति का एसेट्स है, लायबिलिटी है भारत के बाहर, जो फाइनेंशियल पोजीशन है, उसमें किसी भी प्रकार का चेंजेस नहीं आता है। अब जैसे कि आपके पेरेंट्स भारत के बाहर रह रहे हैं, आपने उनके लिविंग एक्सपेंसेस के लिए पैसा भेजा, तो यहाँ पे तो आपकी फाइनेंशियल पोजीशन में किसी भी प्रकार का चेंजेस नहीं आ रहा है, तो ये किसके अंदर आएगा, ये transaction, ये करंट अकाउंट transaction के अंदर आएगा। ओके, आई होप आपको एक आइडिया आ गया होगा और अब आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि कौन सा transaction current account transaction होता है और कौन सा transaction कैपिटल अकाउंट transaction के अंदर आता है। ओके, अब हम आते हैं अपने सर्कुलर के ऊपर। तो देखिए सर्कुलर में क्या बोला जा रहा है, जो भी Authorised Dealers है वो परमिटेड है अभी कि वो किसी भी current account transaction के लिए फॉरेन एक्सचेंज रिलीज़ कर सकता है। मतलब कि मान लीजिए आपको अपने पेरेंट्स के मेंटेनेंस के लिए भारत के बाहर पैसा भेजना है, तो या फिर कोई पेरेंट, मान लीजिए कोई व्यक्ति है उसके बच्चे भारत के बाहर पढ़ाई कर रहे हैं और उसके लिए उसको भारत के बाहर पैसा भेजना है, तो ये किसके अंदर आएगा, current account transaction के अंदर आएगा। तो वो Authorised Dealer के पास जाएगा और यहाँ पे क्योंकि ये current account transaction है तो इसके लिए Authorised Dealer foreign exchange release कर सकता है, मतलब कि Indian करेंसी को वो फॉरेन करेंसी में कन्वर्ट करके भारत के बाहर भेज सकता है। और इसके लिए जो कस्टमर होता है ना, उसको एक सिंपल लेटर सबमिट करना होता है जिसमें बेसिक इन्फॉर्मेशन होता है और सिंपली इस लेटर के अंदर पर्पस मेंशन होता है कि किस पर्पस के लिए भारत के बाहर पैसा भेजा जा रहा है। ठीक है, अब देखिए ऐसा नहीं है कि इस सिंपल लेटर को सबमिट करके कोई व्यक्ति कितना भी पैसा भारत के बाहर भेज सकता है, नहीं, ऐसा नहीं है। यहाँ पे एक लिमिट है, यहाँ पे आप एक सिंपल लेटर सबमिट करके Authorised Dealer के पास मैक्सिमम एक बार में पच्चीस हज़ार यूएस डॉलर ही भारत के बाहर भेज सकते हैं। ओके, इससे ज़्यादा अमाउंट आप भारत के बाहर नहीं भेज सकते हैं ये सिंपल लेटर सबमिट करके। और यहाँ पे और यहाँ पे देखिए Authorised Dealers को ये भी बोला गया था कि अगर कोई कस्टमर उसके पास आता है और उसको पच्चीस हज़ार यूएस डॉलर तक भारत के बाहर भेजना होता है तो Authorised Dealers को बोला गया था कि वैसे कस्टमर से वो और किसी भी प्रकार का जो डॉक्यूमेंट होता है वो ऑब्टेन नहीं करे, इंक्लूडिंग Form A2। तो Form A2 भी ऑब्टेन करने के लिए नहीं बोला गया था Authorised Dealer को। ओके, और यहाँ पे जाहिर सा बात है कि अगर आपको भारत के बाहर पैसा भेजना है तो अब बैंक अपने पॉकेट से तो पैसा भेजेगा नहीं, आपको पेमेंट करना पड़ेगा पहले, राइट। उसके बाद बैंक उसको फॉरेन करेंसी में कन्वर्ट करके भारत के बाहर भेजेगा। तो यहाँ पे जो अभी तक प्रोविजन था ना उसके अकॉर्डिंग, मतलब अगर आपको एक सिंपल लेटर Authorised Dealer के पास सबमिट करके twenty five thousand U S dollar तक भारत के बाहर भेजना होता था तो उसके लिए आप कैसे पेमेंट कर सकते थे, आप सिर्फ डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू पेमेंट कर सकते थे या तो चेक के थ्रू आप पेमेंट कर सकते थे। ओके, तो ये तो बैकग्राउंड हो गया। अब अभी क्या आरबीआई के द्वारा फैसला लिया गया है उसको समझिए और बहुत ही ध्यान से ये पॉइंट को सुनिए। ओके, तो यहाँ पे अब Authorised Dealer को बोला गया है कि वो या तो online फॉर्म में या तो physical फॉर्म में Form A2 को ऑब्टेन करेगा सभी कस्टमर से, सभी क्रॉस बॉर्डर remittances के लिए irrespective of the value of the transaction. तो डजेंट मैटर कि आपको दस हज़ार यूएस डॉलर भारत के बाहर भेजना है या पंद्रह हज़ार भेजना है या पच्चीस हज़ार यूएस डॉलर भारत के बाहर भेजना है, अगर आपको क्रॉस बॉर्डर remittances करना है, अगर आपको भारत के बाहर पैसा भेजना है तो आपको फिजिकल फॉर्म में या डिजिटल फॉर्म में Authorised Dealer के पास जो Form A2 होता है वो सबमिट करना पड़ेगा। अभी तक क्या था, अभी तक था कि अगर आप पच्चीस हज़ार यूएस डॉलर तक भारत के बाहर भेजना चाहते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का एडिशनल डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं करना पड़ता था, इंक्लूडिंग Form A2। आपको बस एक सिंपल लेटर सबमिट करना पड़ता था बैंक में। लेकिन अब यहाँ पे डजेंट मैटर कि आप कितना पैसा भारत के बाहर भेजना चाहते हैं, अगर आप क्रॉस बॉर्डर remittances करना चाहते हैं तो आपको physical या डिजिटल फॉर्म में जो Form A2 होता है वो Authorised Dealer के पास सबमिट करना होगा। तो यहाँ पे वही मेंशन है, Authorised Dealer shall obtain Form A2 in physical और digital form for all cross border remittances irrespective of the value of the transaction. तो इसको अगर हम एक एग्जाम्पल से समझें, जैसे कि मान लीजिए एक व्यक्ति है और लेट्स से कि उसके बच्चे भारत के बाहर पढ़ाई कर रहे हैं और वो हर महीने, हर महीने नहीं तो हर दो तीन महीने पे वो अपने बच्चे के मेंटेनेंस के लिए पैसा भेजता था भारत के बाहर। तो सिंपली बैंक उसको बोलता था एक रिक्वेस्ट लेटर सबमिट करने के लिए, और वो रिक्वेस्ट लेटर सबमिट करता था, उसमें वो remittance का पर्पस बताता था और उसका पैसा भारत के बाहर चले जाता था। लेकिन अब यहाँ पे उसको बोला जाएगा कि आप Form A2 सबमिट कीजिए। जितने बार वो अपने बच्चे को भारत के बाहर पैसा भेजेगा उसको यहाँ पे बोला जाएगा Form A2 सबमिट करने के लिए। ओके, तो इस पूरे सर्कुलर में यही फैसला लिया गया है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ओके, और देखिए यहाँ पे जो भी हमने देखा कि आ, जो Authorised Dealers है वो किसी भी current account transactions के लिए फॉरेन एक्सचेंज रिलीज़ करने के लिए परमिटेड है। सिंपल लेटर कोई कस्टमर सबमिट करके पच्चीस हज़ार यूएस डॉलर तक भारत के बाहर भेज सकता है बिना किसी एडिशनल डॉक्यूमेंट को सबमिट किए हुए। तो ये सब जो प्रोविजंस है ना, इसको लेकर के जितना भी सर्कुलर्स था उसको हटा दिया गया है, उसको रिपील कर दिया गया है। और यहाँ पे Authorised Dealer जो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 का Section 10 सबसेक्शन 5 है उसके तहत जो भी नेसेसरी स्टेप्स है वो लेते रहेगा, इस बात को इंश्योर करने के लिए कि जो भी ट्रांजेक्शन्स हो रहा है, जो भी remittances हो रहा है वो FEMA के तहत हो रहा है, FEMA का कोई प्रोविजंस वायलेट नहीं हो रहा है। ओके, इस बात को इंश्योर करने के लिए वो यहाँ पे फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 का Section 10 सबसेक्शन 5 के तहत जो नेसेसरी स्टेप्स है वो लेते रहेगा। ओके, इसके अलावा यहाँ पे Authorised Dealers को बोला गया है कि वो इस सर्कुलर के बारे में अपने customers, अपने क्लाइंट्स और जो भी रेलेवेंट पार्टीज़ है उसको इसके बारे में इन्फॉर्म करने के लिए। अगर हम बात करें तो किस जो भी डायरेक्शंस है उसको किस एक्ट के तहत, किस सेक्शन के तहत इशू किया गया है, तो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 के Section 10 सबसेक्शन 4 और Section 11 सबसेक्शन 1 के तहत जो डायरेक्शंस है वो इशू किया गया है। एप्लीकेबिलिटी का अगर हम बात करें तो फॉरेन एक्सचेंज के अंदर जितना भी Authorised Dealers है उन सब के ऊपर ये जो सर्कुलर है वो एप्लीकेबल होगा। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा ये वाला भी सर्कुलर। चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरे सर्कुलर को देखते हैं।
तो यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है ये सर्कुलर 8 जुलाई 2024 का है। Export import bank of India, Exim bank ने government of cooperative republic of Guyana यानी कि गुयाना सरकार को 2.50 मिलियन यूएस डॉलर का government of India supported line of credit provide किया है। तो यहाँ पे एग्जिम बैंक ने जो गुयाना सरकार है उसको लाइन ऑफ क्रेडिट क्यों प्रोवाइड किया है? तो चेड्डी जगन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे सोलर फोटोवोल्टिक पावर प्लांट को इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे ये जो लाइन ऑफ क्रेडिट है वो प्रोवाइड किया गया है। ओके, तो इस सर्कुलर को समझने से पहले आपको थोड़ा आइडिया होना चाहिए कि लाइन ऑफ क्रेडिट होता क्या है, तभी आपको ये सर्कुलर अच्छे से समझ में आ पाएगा और तभी आपको समझ आ पाएगा कि यहाँ पे क्या हुआ है, क्या फैसला लिया गया है। ओके, देखिए लाइन ऑफ क्रेडिट ना एक फ्लेक्सिबल लोन अरेंजमेंट है जो कि बैंक्स या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। इसमें होता क्या है, इसमें एक प्री डिटरमाइंड लिमिट रहता है। इस लिमिट तक बोरोवर को जब जब पैसों का ज़रूरत होता है वो फंड विड्रॉ कर सकता है। लेट्स से कि आप बैंक गए, बैंक में आपने एक लाइन ऑफ क्रेडिट के लिए रिक्वेस्ट किया और बैंक ने आपको पाँच लाख रुपए का लाइन ऑफ क्रेडिट प्रोवाइड कर दिया। तो अब पाँच लाख रुपए तक जब भी आपको फंड का ज़रूरत पड़ेगा, मान लीजिए कि कभी आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का नीड हुआ तो आपने विड्रॉ कर लिया पैसा, फिर आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का नीड हुआ, फिर से आपने विड्रॉ कर लिया। तो इस तरीके से आपको जब जब पैसों का ज़रूरत पड़ेगा तब तक आप इस पाँच लाख का जो लिमिट है उसके अंदर जो फंड होता है उसको विड्रॉ कर सकते हैं। यही होता है लाइन ऑफ क्रेडिट। और यहाँ पे बोरोवर्स को सिर्फ उसी पैसों के ऊपर इंटरेस्ट देना होता है जो पैसा उसके द्वारा विड्रॉ किया जाता है। मतलब पाँच लाख रुपया, अगर आपको पाँच लाख रुपए का pre line of credit provide किया गया है तो आपको पूरा पाँच लाख रुपए के ऊपर जो इंटरेस्ट है वो पे नहीं करना होता है। आपने बस जितना पैसा विड्रॉ किया होता है, लेट्स से आपने फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ विड्रॉ किया है तो बस आपको उसके ऊपर ही इंटरेस्ट पे करना होता है। तो उस पैसा का आप इस्तेमाल कीजिए, फिर उसको आप रीपे कर दीजिए और वापस से आप इस लिमिट के अंदर जो फंड है वो विड्रॉ कर सकते हैं। ओके, तो ये होता है लाइन ऑफ क्रेडिट। अब लाइन ऑफ क्रेडिट का ना कॉमनली इस्तेमाल ट्रेड फाइनेंसिंग के लिए, जो कंपनीज का वर्किंग कैपिटल नीड होता है उसको पूरा करने के लिए किया जाता है। ट्रेड फाइनेंसिंग के लिए किस तरीके से लाइन ऑफ क्रेडिट का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि मान लीजिए एक कंपनी है, Indian कंपनी है एक, और लेट्स से कि ये टेक्सटाइल कंपनी है और एक यूएस कंपनी है। तो यूएस कंपनी ने Indian कंपनी को एक बहुत बड़ा ऑर्डर दिया कुछ प्रोडक्ट का। अब जो Indian कंपनी है उसके पास प्रोडक्ट को तैयार करने का पैसा नहीं है, तो Indian कंपनी बैंक के पास जाएगा और बैंक से वो लेटर ऑफ ये सॉरी जो लाइन ऑफ क्रेडिट है वो उसके लिए रिक्वेस्ट करेगा। तो लेट्स से कि बैंक ने उसको पचास लाख रुपए का, उस कंपनी को, Indian कंपनी को पचास लाख रुपए का जो लाइन ऑफ क्रेडिट है वो प्रोवाइड कर दिया। तो अब Indian कंपनी को जब जब पैसों का ज़रूरत पड़ेगा, सबसे पहले तो वो रॉ मटेरियल खरीदेगा, तो वो उस पचास लाख रुपए में से ट्वेंटी लेट्स से कि ट्वेंटी फाइव लाख रुपीज़ उसने निकाल लिया रॉ मटेरियल और लेबर कॉस्ट के लिए, और इस तरीके से उसने जो पूरा प्रोडक्ट होता है उसको तैयार कर लिया और फिर उसने जो यूएस का कंपनी था जिससे उसको ऑर्डर मिला था, उसने उसको एक्सपोर्ट कर दिया और फिर जब Indian कंपनी को पैसा मिलेगा एक्सपोर्ट के बदले में तो वो पैसा जा करके वो बैंक को दे देगा। तो कुछ इस तरीके से जो लाइन ऑफ क्रेडिट होता है वो ट्रेड फाइनेंसिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कंपनीज का जो डे टू डे रिक्वायरमेंट होता है उसके लिए लाइन ऑफ क्रेडिट का कई बार इस्तेमाल किया जाता है। कुछ कुछ जो स्पेसिफिक प्रोजेक्ट होता है जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, इंटरनेशनल ट्रेड, तो इन सब के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और लाइन ऑफ क्रेडिट ना अक्सर गवर्नमेंट सपोर्टेड होता है। जैसे कि हमने एग्जांपल में देखा, एक Indian कंपनी है, उसको एक्सपोर्ट करना है लेकिन उसके पास पैसा नहीं है, तो वो बैंक जाएगा। अब बैंक उसको बोलेगा कि हम आपको किस आधार पे लाइन ऑफ क्रेडिट प्रोवाइड करें, तो यहाँ पे सरकार आएगा, सरकार बैंक को बोलेगा कि आप इसको लाइन ऑफ क्रेडिट प्रोवाइड कर दीजिए। ऐसा क्यों करेगा गवर्नमेंट? क्योंकि गवर्नमेंट को एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा देना है, राइट। तो इसलिए यहाँ पे गवर्नमेंट ऐसा करता है। आई होप आपको एक आइडिया आ गया होगा कि लाइन ऑफ क्रेडिट होता क्या है और किस तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो लाइन ऑफ क्रेडिट के अंदर एक प्री डिटरमाइंड लिमिट रहता है, इस लिमिट तक बोरोवर कभी भी फंड एक्सेस कर सकता है, फंड विड्रॉ कर सकता है जब जब उसको ज़रूरत पड़ता है तो। ओके, अब हम आते हैं अपने सर्कुलर के ऊपर। देखिए यहाँ पे जो export import bank of India है, जो एक्सिम बैंक है, उसने एक एग्रीमेंट साइन किया है government of cooperative republic of Guyana के साथ। बेसिकली ये साउथ अमेरिका का एक देश है, तो इसके साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है उनतीस फरवरी 2024 को। और इस एग्रीमेंट के तहत ये तय हुआ है कि जो एक्सिम बैंक है, Exim bank government of Guyana को two point five zero U, two point five zero million US dollar का government of India supported line of credit provide करेगा। अब किस लिए ये line of credit Exim bank Guyana सरकार को प्रोवाइड करेगा? तो गुयाना के अंदर एक मेन एयरपोर्ट है, चेड्डी जगन इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो उस एयरपोर्ट पे सोलर फोटोवोल्टिक पावर प्लांट को इंस्टॉल करने के लिए ये जो यहाँ पे लाइन ऑफ क्रेडिट है वो प्रोवाइड किया जाएगा। नाउ ये सोलर फोटोवोल्टिक पावर प्लांट क्या होता है, इतना ज़्यादा हम डिटेल में नहीं जाएंगे, इतना टेक्निकल, उतना टेक्निकल हम नहीं समझेंगे। बस यहाँ पे इतना समझ लीजिए कि ये बेसिकली इसमें क्या होता है, इसमें इलेक्ट्रिसिटी जन, जनरेट किया जाता है। जो सोलर पैनल्स होता है, सोलर पैनल का इस्तेमाल करके सनलाइट को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। बस आप इतना समझ लीजिए। ओके, तो यहाँ पे एक्सिम बैंक ने 2.50 मिलियन यूएस डॉलर का government of India supported line of credit provide किया है गवर्नमेंट जो गुयाना सरकार है उसको। ठीक है, किस लिए प्रोवाइड किया है? तो गुयाना के अंदर चेड्डी जगन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे सोलर फोटोवोल्टिक पावर प्लांट को इंस्टॉल करने के लिए। समझ में आ गया यहाँ तक?
नाउ देखिए इस तरीके का जो एग्रीमेंट होता है ना, इसमें जो भी एलिजिबल गुड्स और सर्विसेज को एक्सपोर्ट करने के लिए डिसाइड होता है, जैसे कि यहाँ पे जो एग्रीमेंट हुआ है एग्जिम बैंक और गुयाना सरकार के बीच में, तो यहाँ पे किस चीज़ को एक्सपोर्ट किया जाएगा, यहाँ पे जो सोलर पैनल्स है और जो दूसरा इक्विपमेंट है जो कि इस्तेमाल किया जाएगा पावर प्लांट को इंस्टॉल करने के लिए, वो एक्सपोर्ट किया जाएगा, राइट। तो इस तरह का जो एग्रीमेंट होता है ना, उसमें जो भी गुड्स और सर्विसेज को एक्सपोर्ट किया जाना होता है वो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी के तहत एलिजिबल होना चाहिए और उसी तरह के प्रोडक्ट के लिए, उसी तरह के गुड्स और सर्विसेज के लिए जो एग्जिम बैंक है वो यहाँ पे फाइनेंसिंग प्रोवाइड कर सकता है। जैसे कि इस केस में जो एग्जिम बैंक है उसने गुयाना सरकार को किस लिए फाइनेंसिंग प्रोवाइड किया है, ताकि गुयाना सरकार भारत के अंदर से जो उस पावर प्लांट को सेटअप करने के लिए इक्विपमेंट का ज़रूरत है उसका एक्सपोर्ट करे, वो बाई करे, ओके। और देखिए एग्जिम बैंक के द्वारा जो भी टोटल क्रेडिट प्रोवाइड किया जाता है उसका 75%, एटलीस्ट 75% वैल्यू का जो गुड्स होगा, वर्क्स होगा, सर्विस होगा, वो भारत से सप्लाई होना चाहिए। और जो रिमेनिंग 25% वैल्यू का गुड्स है, सर्विस है, वो भारत के बाहर से सप्लाई हो सकता है। मतलब कि मान लीजिए अगर एग्जिम बैंक ने गुयाना सरकार को 100 रुपये दिया तो यहाँ पे कम से कम 75 रुपये वैल्यू का जो गुड्स है, वर्क्स है, सर्विस है, वो गुयाना सरकार को भारत से लेना पड़ेगा। बाकी जो 25 रुपये है उस वैल्यू का जो गुड्स, वर्क्स और सर्विस है वो गुयाना सरकार भारत के बाहर से ले सकता है, ओके। तो ये यहाँ पे बोला जा रहा है। आगे देखते हैं। इसके बाद देखिए लाइन ऑफ क्रेडिट के तहत ये जो एग्रीमेंट हुआ है ये 24 जून 2024 से इफेक्टिव होगा। और लाइन ऑफ क्रेडिट के तहत लास्ट डेट ऑफ डिसबर्समेंट क्या होगा, यानी कि यहाँ पे तो एक प्री डिटरमाइंड लिमिट रहता है और उस लिमिट तक का फंड को विड्रॉ कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे लास्ट डेट क्या है, किस डेट तक फंड विड्रॉ किया जा सकता है, तो जो स्केड्यूल्ड कंप्लीशन डेट होगा प्रोजेक्ट का उसके फोर्टी में एट मंथ्स के अंदर तक जो फंड का डिसबर्समेंट है वो हो सकता है, जो फंड है उसको विड्रॉ किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि लेट्स से कि 24 जून 2020, ओके लेट्स से कि 24 जून 2024 ये ऐसा डेट है जिस डेट को ऐसा प्रिडिक्ट किया गया है कि जो प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो इसके 48 मंथ्स के के बाद यानी कि 25, 26, 27, 28 यानी कि 24 जून 2028 ये लास्ट डेट होगा। इस डेट तक जो फंड है वो विड्रॉ किया जा सकता है, ओके। समझ में आ गया ये वाला। इसके बाद है कि आपको पता होगा कि जब भी एक्सपोर्ट किया जाता है तो एक्सपोर्टर्स के लिए एक रिक्वायरमेंट होता है कि उसको एक एक्सपोर्ट डिक्लेरेशन फॉर्म या शिपिंग बिल भी उसको बोलते हैं, वो फिल करना होता है। और इसमें ये पूरा डिटेल्स देता है एक्सपोर्ट का कि किस चीज़ को एक्सपोर्ट किया जा रहा है, कितने क्वांटिटी में किया जा रहा है, कौन से देश में भेजा जा रहा है, तो ये सारा डिटेल्स होता है। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि लाइन ऑफ क्रेडिट के तहत जो एक्सपोर्ट किया जाएगा प्रोडक्ट का, तो उसके लिए भी ये जो एक्सपोर्ट डिक्लेरेशन फॉर्म है, ये जो शिपिंग बिल है वो फिल करना पड़ेगा जो रिजर्व बैंक का इंस्ट्रक्शंस है उसके अकॉर्डिंगली। इन सब के अलावा देखिए जब एक्सपोर्ट होता है तो एक्सपोर्ट को फैसिलिटेट कराने के लिए मिडिल मैन होता है या यहाँ पे एजेंसी होता है, इंटरमीडिएट होता है। तो यहाँ पे बोला जा रहा है ना कि लाइन ऑफ क्रेडिट के तहत जो एक्सपोर्ट किया जाएगा उसके लिए किसी भी प्रकार का एजेंसी कमीशन नहीं देना होगा। लेकिन अगर कहीं पे एक्सपोर्टर को एजेंसी कमीशन देना पड़ता है तो इस केस में वो अपने रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके देगा या फिर उसका जो exchange earners foreign currency account होगा उसमें जो पैसा होगा उसका इस्तेमाल करके वो देगा। तो exchange earners foreign currency account क्या होता है? बेसिकली ये एक ऐसा अकाउंट होता है जो कि मेनली एक्सपोर्टर के द्वारा होल्ड किया जाता है, एक्सपोर्टर्स के द्वारा जो फॉरेन करेंसी अर्न किया जाता है। अब एक्सपोर्टर भारत के बाहर गुड्स को एक्सपोर्ट करता है तो वो फॉरेन करेंसी में पैसा, बहुत सारा देश से वो फॉरेन करेंसी में पैसा रिसीव करता है, राइट। तो उस फॉरेन करेंसी को वो ये जो exchange earners foreign currency account है उसमें होल्ड करता है, उसमें मेंटेन करके रखता है। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि वैसे तो लाइन ऑफ क्रेडिट के तहत जो गुड्स को एक्सपोर्ट किया जाएगा उसके लिए किसी भी प्रकार का एजेंसी कमीशन नहीं देना होगा, ओके। लेकिन अगर कहीं पे देना पड़ता है तो जो यहाँ पे जो एक्सपोर्टर होगा वो खुद से अपने रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके देगा या जो उसका exchange earners foreign currency account होगा उसमें जो पैसा होगा उसका इस्तेमाल करके देगा। वो जो भी फ्रीली कन्वर्टेबल फॉरेन करेंसी है उसमें वो जो कमीशन है वो पे करेगा, ओके। और यहाँ पे देखिए authorised dealer category one banks को बोला गया है कि जब तक एक्सपोर्टर ने जो एक्सपोर्ट किया है उसके बदले में उसको पूरा पैसा नहीं मिल जाता है तब तक वो एजेंसी कमीशन का जो पेमेंट है वो फैसिलिटेट नहीं करेगा, ओके। तो कोई एक्सपोर्टर है उसने एक्सपोर्ट कर दिया, उसके बदले में उसको पूरा पेमेंट मिल गया, उसके बाद ही जो AD Category-I बैंक है वो जो कमीशन होता है वो उसको पे करेगा, ओके। जो एजेंसी कमीशन होता है उसका पेमेंट करेगा, जो भी रूल रेगुलेशन है, एग्जिस्टिंग जो इंस्ट्रक्शंस है पेमेंट फॉर एजेंसी कमीशन के लिए उसके अकॉर्डिंग, ओके। इन सब के अलावा देखिए यहाँ पे AD Category-I banks को बोला गया है कि वो इस सर्कुलर के बारे में जो भी एक्सपोर्टर क्लाइंट है उसका उसको इन्फॉर्म करने के लिए और एक्सपोर्टर क्लाइंट को ये भी बताने के लिए कि वो एग्जिम बैंक से जो लाइन ऑफ क्रेडिट का डिटेल्स होता है वो ऑब्टेन करे, ओके। इसके अलावा जो भी डायरेक्शंस के बारे में हमने बात किया है वो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 के Section 10 सबसेक्शन 4 और Section 11 सबसेक्शन 1 के तहत इशू किया गया है। एप्लीकेबिलिटी का बात करें तो जितना भी कैटेगरी 1 Authorised Dealers banks है उन सब के ऊपर ये जो सर्कुलर है वो एप्लीकेबल होगा, ओके। तो आपको यहाँ पे याद क्या रखना है, आपको यहाँ पे ये याद रखना है कि जो एग्जिम बैंक है, एग्जिम बैंक ने गवर्नमेंट ऑफ गुयाना को 2.50 मिलियन यूएस डॉलर का लाइन ऑफ क्रेडिट जो कि भारत सरकार द्वारा सपोर्टेड है वो प्रोवाइड किया है। किस लिए प्रोवाइड किया है? तो गुयाना के अंदर जो एक मेन एयरपोर्ट है चेडी जगन इंटरनेशनल एयरपोर्ट, उस पर सोलर फोटोवोल्टिक पावर प्लांट को इंस्टॉल करने के लिए, ओके।
क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं, दूसरे सर्कुलर को देखते हैं।